नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज का ट्यूटोरियल जो बोलेंगे, जैसे कि ये भी एक बहुत आसान एक चीज़ करने के लिए हम लिया है। बेसिकली हम लोग वोकल में जब काम करते हैं तो वोकल में ओनली वोकल नहीं है, हम वोकल के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। जब वोकल में काम करते हैं तब हम लोग एक EQ देते हैं, उसके बाद एक कंप्रेसर देते हैं और एक लिमिटर देते हैं, नहीं तो कुछ अलग से कुछ प्लगइन्स यूज़ करते हैं। मगर बाकी जितना सारा होता है नॉर्मली एक कंप्रेसर देने के बाद हम लोगों को एडजस्टमेंट करना पड़ता है, जैसे कि थोड़ा सा कितना थ्रेशोल्ड पॉइंट होगा, कितना रिलीज़ होगा, कितना अटैक होगा। तो ये पर्टिकुलरली सभी के लिए सेम नहीं होता है कि कुछ कुछ लोगों के लिए टफ हो जा रहा है। बेसिकली समझ में नहीं आ रहा है क्या कितना लेवल में हम लोग थ्रेशोल्ड यूज़ करें और कितना ज़्यादा ज़्यादातर होता है अटैक और रिलीज़ के लिए, तो कितना अटैक दे और कितना रिलीज़ डाले और उसका लेवलिंग कितना बढ़ाए तो इसका इसका क्वालिटी अच्छा सुन हम लोग सुन पाए। तो हम कंप्रेसर दो यूज़ करेंगे, दो दिखाएंगे। एक नॉर्मल जो कंप्रेसर होता है जिसमें हम लोगों को सेटिंग करना पड़ता है, और एक यूज़ करेंगे जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मतलब कंप्रेसर का जो इंजन वो चल के आपको गाना सुनाना पड़ेगा, जैसे कि सेम एज आप लोग बोल सकते हो आइसोटोप टेन इस टाइप का बोल सकते हो। तो कंप्रेसर को आइडेंटिफाई करवाना पड़ेगा जो ये हमारा वोकल है, ये वोकल को किस तरीके से और किस कौन सा कौन सा पॉइंट लेबलिंग करने से, ठीक करने से आ, तो ये बहुत अच्छा सुनने में लगेगा। ठीक है, ये आप लोगों को छोटा सा चीज़ करना पड़ेगा, उसके लिए उतना कुछ आसान नहीं करना पड़ेगा, मतलब कुछ ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। तो हम दिखा रहा है, तो जैसे कि ये हो गया, ई बटन को प्रेस करके अगर हम लोग जाएंगे तो ये हो गया एक smart comp 2। तो ये smart comp 2 क्या करते हैं, इसका साथ साथ हम कंपेयर करेंगे, आ, जैसे कि वो भी एक पॉपुलर कंप्रेसर है हमारा, बहुत आ, मतलब फेवरेट कंप्रेसर है, जैसे जो है ब्लैक बॉक्स। तो ये दोनों कंप्रेसर काम क्या करता है, इसमें हम लोगों को करना क्या पड़ता है, हाथ में इसको एडजस्ट करना पड़ता है। जैसे कि पे, पेंटोड कितना होना चाहिए, सैचुरेशन कितना होना चाहिए, ट्राइट कितना होना चाहिए और आउटपुट लेवल कितना होना चाहिए। तो वो हम लोग कभी-कभी गड़बड़ हो जाता है इसके लिए। जैसे कि हम स्टूडियो में सुन रहे हैं, हमारा स्पीकर अच्छा है, हेडफोन भी अच्छा है, मगर जब पब्लिकली ये प्रोड्यूस हो जाएगा तो उस टाइम में हम लोगों को लगेगा क्या कुछ कुछ लोग बोल रहे हैं ज़्यादा बूस्टिंग हो गया है, ज़्यादा वोकल क्रैक हो जा रहा है, नहीं तो वोकल अच्छा सुनाई नहीं दे रहा है, इस टाइप का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो इसीलिए क्या है, ये जो हाथ में मैनुअली करना बहुत ही टफ चीज़ होता है, उससे आसान होता है जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसा टाइप का कोई सॉफ्टवेयर होगा, ऐसा टाइप का कोई प्लगइन होगा जो अपना खुद उसका अंदर ऑडियो प्लगइन लेके आइडेंटिफाई करके वो दे सकते हैं। तो पहले हम लोग सुन लेते हैं, जैसे कि नीचे का जो है ये ब्लैक बॉक्स का है और ऊपर का जो है smartcomp का है। तो इसका पैरामीटर बहुत अच्छा लगा, इसलिए हम सोचा इसका ऊपर एक ट्यूटोरियल दे दें। तो सुनिए, ब्लैक बॉक्स के हिसाब से हम छोटा सा एक रिवर्ब लगाया है, वो रिवर्ब है क्रिस्टलिन, तो ये बहुत अच्छा है, बेबी ऑडियो का रिवर्ब है, तो हम चलाते हैं।
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत है। किसी और को शायद कम होगी, मुझे तेरी बहुत ज़रूरत है। पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ, पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ, तू और ना मुझको तरसा।
एकदम ठीक है, ऊपर के सुनेंगे अभी इसको सोलो करके, अभी इसको इसको ऊपर smartcomp को सुनेंगे।
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता।
अभी इसको सुनने का टाइम पर हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर हम लोग जैसे कि इसका बहुत सारा प्रोफाइल है, तो वो प्रोफाइल कुछ भी प्रोफाइल आप लोग करके, मतलब कुछ भी प्रोफाइल को सेट करके आप लोग इसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर डाल सकते हो, जैसे कि वो आइडेंटिफाई करेगा कौन सा टाइप का इफेक्ट डालने से अच्छा, अच्छा होगा। तो देखिए इसमें स्पीच का भी है, जैसे कि स्पीच होता है ना, बहुत सारा डाइविंग होता है, बहुत सारा जैसे कि कार्टून का साथ कुछ स्पीच होता है, बहुत सा, बहुत बहुत कुछ इसका अंदर ऑप्शन दिया हुआ है। तो स्पीच जो लोग काम करते हो, डबिंग के लिए जो लोग काम करते हो, उसके लिए भी ये बहुत अच्छा कंप्रेसर है। तो चलिए हम लोग इसको थोड़ा सा हम वोकल हाई करते हैं, वोकल हाई करके इसको इनेबल करेंगे और उसका टाइम पर हम लोग चलाएंगे।
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत है।
और अभी वो सर्च कर रहा है, तो वो सेटिंग कर लिया है।
किस
अभी देखिए जो ब्लैक बॉक्स में हम लोग सुन रहे हैं उसमें थोड़ा इसको इसको चलाते हैं
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत है।
और इसको भी चलाते हैं।
किसी और को शायद होगी, मुझे तेरी
तो क्या लग रहा है, बेसिकली ब्लैक बॉक्स में थोड़ा सा बूस्टिंग ज़्यादा लग रहा है। बूस्टिंग नहीं है, मतलब ज़्यादातर प्रॉब्लम इधर से ही चालू होता है। बेसिकली ज़्यादा वोकल बूस्टिंग हो गया है। नॉर्मली ब्लैक बॉक्स में हम लोगों को हाथ में करना पड़ता है, और ये जो सेटिंग हम लोग किया है, इस सेटिंग के अंदर बहुत कुछ ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे कि इसका इसका बहुत सारा प्रोफाइल दिया हुआ है, इसका अलग से आप लोग यूज़ कर सकते हो। जैसे सभी कंप्रेसर सॉफ्टवेयर में प्लगइन्स में जितना जो जो रहता है, जैसे थ्रेशोल्ड पॉइंट रहता है, अटैक रहता है, रिलीज रहता है, रेशियो रहता है, तो पर्टिकुलर वो रेशियो ये सब आप लोगों को मिल जाएगा। ये पैरामीटर आप लोग हाथ में ऐसा ऐसा करके भी कर सकते हो। और इसमें दो कार्व आप लोगों को दिखा रहा है, एक है ऐश कलर का, वो है इनपुट सिग्नल, और ये वाइट वाला जो है वो कंप्रेस्ड कंप्रेस्ड सिग्नल। तो इसमें एक ऑप्शन ज़्यादा है, जैसे कि ये जो ऑप्शन है स्पेरिकल कंप्रेशन कंप्रेसर, तो ये पर्टिकुलरली इसको हम लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि अगर इसको ज़ीरो कर देंगे तो ये नॉर्मल सा कंप्रेसर का माफिक हो जाएगा, तो आ, उसमें कुछ अजीब सी चीज़ नहीं होगा। जैसे कि कंप्रेसर ये नहीं आपको बोल पाएंगे कि ये पर्टिकुलर वोकल को एक्सपोर्ट करो तो इसका क्वालिटी सभी में अच्छा लगेगा, ये नहीं बोल पाएगा।
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता।
तो ये चल रहा है अभी उसको ज़ीरो करके, और बाद वाला जो है ये थोड़ा स्मूथ और डार्टी, मतलब एक क्लीन होता है और एक डार्टी होता है। जैसे इसको अगर डार्टी करेंगे तो क्या होगा, इसका वोकल का लेवल क्वालिटी अच्छा लगेगा,
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत है।
ये स्मूथ हो गया।
किसी और को शायद कम होगी मुझे तेरी बहुत
अभी उतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। अभी देखिए इधर जो हम लोग लगाया है, जैसे threshold point minus twenty three, twenty three point six, मतलब ये जो वोकल है इसको एनालाइज करके पर्टिकुलरली स्मार्ट कॉम ने देखा है twenty minus twenty three point six में अगर हम लोग जाएंगे तो इसका वोकल का जो आ, अच्छा सा जगह है वो हम लोग अच्छा करके आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो देखिए ये भी हम लोगों को देखना पड़ता है, नॉर्मली साइड में हम लोगों को कंट्रोल रूम मीटर भी देखना पड़ता है, जैसे जो वोकल हम लोग लगा रहा है उसका लाउडनेस कितना हो रहा है। ज़्यादा लाउडनेस अगर हो जाएगा तो वो फटेगा साउंड। तो इसको चलाते हैं,
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की।
minus twenty nineteen, minus eighteen, minus seventeen, minus eighteen इसके अंदर घूर घूर रहा है। और इसको अगर चलाते हैं तो
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत है।
माइनस एटीन,
किसी और को शायद कम हो।
माइनस एटीन पॉइंट, मतलब दोनों ही सेम जगह पर है। अभी देखना पड़ेगा कौन सा अच्छा लग रहा है, मतलब सुनने में कौन सा अच्छा लग रहा है। तो आप लोग, हम दोनों ही चलाते हैं, आ, ये चेंज करके करके चलाएंगे तो वो आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कौन सा अच्छा लग रहा है सुनने में। तो वो आइडेंटिफाई करने के बाद हम बाकी जितना सारा ऑप्शन है वो उसको हम बोलेंगे। आ, अभी थोड़ा सा एक बार आप लोग सुन लेते हैं।
पहले हम लोग smartcomp को सुनते हैं।
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत है। किसी और को शायद कम होगी मुझे तेरी बहुत ज़रूरत है। पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ, पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ, तू और।
अभी देखिए हमको जो लग रहा है उसका एक्सपीरियंस हम बोल रहे हैं। बेसिकली हमको वोकल जो ब्लैक बॉक्स में हम लोग दिए हैं उसमें थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, मतलब उसका ओपन थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। तो इसको अगर खोलेंगे, इसमें देखिए क्या क्या दिया हुआ है। इसमें इनपुट इनेबल किया हुआ है, सैचुरेशन एक पॉइंट में है, इसमें पेंटोड भी एक पॉइंट पे है, इसमें ट्राइड भी एक पॉइंट पे है और आउटपुट भी एक पॉइंट में है। अगर चाहे तो हम लोग आउटपुट बढ़ा सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है कुछ। मगर इसमें जो है, इसमें स्वीटनेस थोड़ा ज़्यादा है। स्वीटनेस क्या है, गाना का जो वर्डिंग होता है, पर्टिकुलर जो वर्डिंग जो स्पष्ट होना चाहिए, वो वर्डिंग का ऊपर फोकस ज़्यादा कर रहा है। अच्छा, इसको थोड़ा सा हम लोग क्लीन कर देते हैं क्योंकि ये एक क्लासिकल टाइप का सॉन्ग है, क्लासिकल मतलब क्लासिकल टच है सॉन्ग में। तो इसमें हम लोग और क्या क्या कर सकते हैं, जैसे देखिए नीचे का जो ऑप्शन है, अगर इसको हम लोग इनेबल करेंगे तो इसमें हम लोग कुछ अलग-अलग करके, जैसे 75 हर्ट्ज किधर से हम लोग इसको कट करेंगे, इधर नी, नीचे हम लोगों को दिखाएगा कौन सा कौन सा 75 हर्ट्ज है, 200 हर्ट्ज है, कौन सा किसको हम लोग बढ़ा सकते हैं। अगर हम लोग हम लोग चाहे तो पर्टिकुलरली दो डी बी ट्वेंटी टू के को हम लोग बढ़ाए, तो इसको बढ़ाने के बाद इसका इफेक्ट क्या हो रहा है,
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की।
देखिए ये 9.4 डीबी में बज रहा है। अच्छा, दो डीबी बढ़ा है, टू के को बढ़ाया है, 15 हर्ट्ज जो है इसको हम लोग कुछ नहीं किया है। आ, बाकी जो इधर जो है, जैसे अगर हम लोग फिर से दूसरा कोई पैटर्न में इसको सर्च करें, जैसे कि आ, हम इसको चेंज करके क्लासिकल में कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा क्लासिकल देखा था हम, एकॉस्टिक, एकॉस्टिक, कंट्री, इलेक्ट्रिकल, अच्छा ये क्लासिकल था, एक मिनट थोड़ा सा वोकल के ऊपर हाई लो नहीं, इसका क्लासिकल ऑप्शन नहीं है, ठीक है, हम थोड़ा लो करते हैं, वोकल को लो करके इसको फिर से दोबारा सर्च स्कैन करवाते हैं।
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत।
देखिए माइनस नाइनटीन पॉइंट फाइव डी बोल रहा है। और थ्रेशोल्ड का जो होता है नॉर्मली हम लोग अगर करेंगे जो माइनस नाइनटीन पॉइंट फाइव डी जो थ्रेशोल्ड उन्होंने सर्च करके भी दिए है, और इसका जो अटैक दिया है थर्टीन मिली सेकेंड, और इसका रिलीज दिया है ऑटो रिलीज में दिया है, अगर ऑटो रिलीज को ऑफ कर देंगे तो 44 मिली सेकेंड दिया है। तो नॉर्मली शॉर्ट टर्म में अगर शॉर्ट अटैक हम लोग करेंगे तो शॉर्ट अटैक में होता क्या है, वर्डिंग को थोड़ा सा डिले नहीं होना पड़ता है, एकदम सिंपली उठ जाता है। नॉर्मली अटैक का कैसे होता है हम दिखाते हैं, जैसे कि कोई वर्ड तन भी सुंदर ऐसा जो वर्ड हो रहा है तो ये जो अटैक है ये थोड़ा शॉर्ट अटैक है, और ये जो अटैक है उससे थोड़ा ज़्यादा अटैक है, और ये जो है थोड़ा और भी ज़्यादा है। जो मतलब जितना ये जो एंगल ऐसा टाइप का होगा, अगर 90 डिग्री होगा कोई अटैक नहीं है, पूरा ज़ीरो, मतलब डायरेक्टली स्पीच चालू हो जा रहा है, डायरेक्टली गाना चालू हो रहा हो जा रहा है। तो ऐसा टाइप का होता है अटैक का हिसाब से। और रिलीज क्या होता है, गाना वर्डिंग का, वर्डिंग जब लास्ट में जाएगा, लास्ट में दिख के जैसे कि आ, जब अटैक ले लिया, वर्ड पकड़ लिया, उसके बाद रिलीज, हल्का सा रिलीज अगर ज़्यादा करेंगे तो क्या होगा, नेक्स्ट वर्ड को पकड़ पकड़ने में उसको थोड़ा सुविधा होगा। ऐसा ऐसा करके अटैक और रिलीज कंप्रेसर का इंजन के अंदर चलेगा, ऐसा ऐसा करके चलेगा, ठीक है। इसमें क्वालिटी आएगा, बहुत अच्छा आएगा। और इसको देके हम लोग मैनुअली भी सेटअप कर सकते हैं। ये जस्ट एक आइडिया होने के लिए नॉर्मली क्या हम लोगों को देना पड़ेगा, ये आइडिया होने के लिए पर्टिकुलर अभी जितना सारा सॉफ्टवेयर हो रहा है, जितना सारा प्लगइन्स हो रहा है, इस टाइप का कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो जा रहा है, जैसे कि मशीन आपको आइडेंटिफाई करके देगा कितना लेवलिंग होना चाहिए, कितना लेवलिंग में कंप्रेस कंप्रेसर एक्टिव होना चाहिए, मतलब पर्टिकुलर इंजन एक्टिव होना चाहिए। तो हमको लगता है आ, हाथ में मैनुअली नहीं, जो लोग एक्चुअली मैनुअली उतना ज़्यादा समझते नहीं है, मतलब छोटा सा गाना गा रहा है उसके लिए इतना ज़्यादा पैरामीटर यूज़ करना और इतना ज़्यादा पैरामीटर को लेके कौन सा बढ़ाए कौन सा कम करे, तो जो लोग रिकॉर्डिस्ट है उसके लिए तो अलग बात है। जो लोग जस्ट क्या बोलते हैं बेसिकली कारोके के ऊपर गाना गाना चाहते हैं तो उसके लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत अच्छा है। और जो लोग रिकॉर्डिंग करते हो वो लोगों को भी हमारा एक रिक्वेस्ट है, स्मार्ट कॉम को यूज़ करके देखो, इसमें कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी। इसका बहुत सारा ये होता है, मतलब बहुत सारा अलग अलग पार्ट भी होता है, कंप्रेसर होता है, लिमिटर होता है, EQ होता है, सभी में आप लोगों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मिल जाएगा। तो ये ऑटो रिलीज, ऑटो आउटपुट को अगर हम इसको हल्का सा बढ़ाए, दो डीबी बढ़ाए, तो इसको हम लोग सुनकर एक बार देखें।
तन भी सुंदर मन भी सुंदर तो सुंदरता की मूरत है।
देखिए अभी वो थोड़ा अच्छा हो गया,
किसी और शायद कम होगी मुझे तेरी बहुत ज़रूर।
मतलब अभी स्मार्ट कॉम अच्छा लग रहा है, ठीक है, अभी ब्लैक बॉक्स उतना अच्छा नहीं लग रहा है। तो इसमें पैरामीटर को एडजस्ट कर मत, मतलब एक रेफरेंस मिल जाने के बाद अगर हम लोग काम करें तो उसमें थोड़ा ज़्यादा फैसिलिटीज़ है।
और रेफरेंस कुछ नहीं है, हम लोगों को पहले से शुरू से ही काम करना पड़ रहा है। जैसे कि माइनस ट्वेल्व करो, उसका थोड़ा सा सभी वोकल में twelve D B twelve milli second thirteen milli second का ये होगा, अटैक होगा और रिलीज़ होगा forty four forty five forty six. इसका कोई रीज़न नहीं है, मतलब वोकल टू वोकल इसका डिफरेंस चेंज होता है, होता जाता है। तो इसका हिसाब से हम लोग अगर इसका ऊपर, अब ये स्मार्ट कॉम के ऊपर अगर हम लोग बोल देंगे जो आप थोड़ा देखो इसको क्या होना चाहिए, तो ये थोड़ा क्वालिटी बनेगा, बहुत अच्छा लगेगा। और इसका हम इसका ये भी देख रहा था पर्टिकुलरली जब ये निकला है उसका एक पर्टिकुलर क्या बोला है, बेसिकली वीडियो देख रहा था और एक फोरम भी देख रहा था, फोरम में बोल, बोला है ये बहुत ही अच्छा एक कंप्रेसर है और इसका ऊपर हम लोग अगर काम करेंगे तो क्वालिटी ऑब्वियसली बढ़ेगा, वोकल का क्वालिटी ऑब्वियसली बढ़ेगा। और इसका हिसाब से देखना पड़ेगा, जैसे हम दो डी बी बूस्ट किया है, दो डी बी बूस्ट करना चाहिए कि नहीं चाहिए, ये भी देखना पड़ेगा। और इसका जो स्मार्ट पर्टिकुलरली जो स्पेरिकल कंप्रेसर जो है, इसको हम हम लोग अगर हंड्रेड करेंगे तो इसका क्वालिटी ब्लैक बॉक्स से अच्छा होगा, हो जाएगा। तो हम लोग सुनकर ही देख देख पाएंगे। जैसे कि ये ब्लैक बॉक्स चल रहा है अभी, इसको चलाते हैं,
तन भी सुंदर मन भी सुंदर, तो सुंदरता की मूरत है, किसी और को शा
अभी इसको चलाते हैं, अभी थोड़ा ओपन हो गया। अभी आप लोग बोल सकते हो जैसे कि इसमें तो हम लोग इसमें गेन बढ़ा है, इसमें तो गेन नहीं बढ़ा है, तो इसको इसको भी हम लोग गेन बढ़ा सकते हैं। हल्का सा गेन अगर बढ़ा देंगे, दो डीबी गेन बढ़ा देंगे, तो ये दो डीबी गेन बढ़ा के हम लोग काम कर सकते हैं। तो चल चलिए इसको देखते हैं, सुनते हैं,
तन भी सुंदर मन भी सुंदर, तो सुंदरता की मूरत है, किसी और को शायद कम होगी मुझे तेरी बहुत ज़रूरत है।
वो भी सुनते हैं
पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ, पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ।
कौन सा अच्छा लग रहा है। हम तो ये नहीं बोल रहे जैसे कि हम आप लोगों को दिखा रहा है बोल के हमको ये अच्छा ना, हमको अच्छा लगा है कंप्रेसर स्मार्ट कॉम हमको अच्छा लगा है, आ, तो इसीलिए हम ट्यूटोरियल दिया है। आप लोग थोड़ा कमेंट बॉक्स पे बोलिए कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ब्लैक बॉक्स अच्छा लग रहा है ना स्मार्ट कॉम अच्छा लग रहा है। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. जो लोग हमारा चैनल में नए हैं हम रिक्वेस्ट करते हैं वो लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए, और जो लोग आ, मतलब अभी तक वीडियो देख के सब्सक्राइब किए नहीं है, ये हमारा रिक्वेस्ट है, please subscribe my channel and click the like the video and share the video link. Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music Composition का सपना साकार। Download the app now.